चलिए question में 11 देखिए Which will earn more interest in how much? देखिए जी बताना है कौन जादा interest करेगा कितना? इसको अरा जाते है जार यह खराब हो गया दुबारसे question में 11 देखिए Which will earn more interest in why? And how much? First part देखिए P हमारा कितना है? रुपीज? 6000 लिख दीजिए 6000 और हमारा rate कितना है? 12% per annum में लिख दीजिए compounded annually है and कितना है मेरा? 1 1 by 2 years जब compounded annually होता है तो कुछ change नहीं करना हो था Simple formula लगाई है P 1 plus r by 100 power यह होता है एक बार ऐसे होता है यह हमारा formula होता है लेकिन जब हम इसको solve करेंगे क्योंकि हमारा end यह है तो कैसे लिखेंगे P 1 plus r by 100 एक बार ऐसे और 1 plus 1 by 2 multiply r by 100 एक बार ऐसे ठीक है जी? 6000 हो गया यह कितना मेरा? 1 plus 12 by 100 ठीक है? 1 plus यह ऐसे यह 12 और इसके लिखेंगे 100 ठीक है? तो 2 1 जा कट जाएगा 6000 उपर आएगा 112 लोगे तो solve करोगे तो इसके लिखेंगे यह कट जाएगा 2 1 जाएगा और 2 6 जाएगा तो 1 plus 6 अपान में 100 हो गया तो 6000 112 अपान में 100 और यह जाएगा 106 अपान में 100 solve करेंगे इसका 6000 112 अपान में 100 106 अपान में 100 1 2 3 1 2 3 ठीक है क्या है अब सिंपल कुछ नहीं है बाद में 0.0 लगा देंगे solve करो इसको उपर 6 multiply 112 multiply 106 यह आगे हमारा 712 712 3 2 नीचे कितना था? 10 तो कितना आगे रुपीज 712 3.2 यह मेरा क्या होगे अमाउंट में जरी क्याने कारना है हमें इंट्रेस्ट बताना है तो पहले इंट्रेस्ट वाट विल विच्विल अन मोर इंट्रेस्ट ना तो CI A-P A कितना है मेरा? 7123.2 रुपीज माइनस 6,000 सिंपल क्याने कितना जाएगा रुपीज 1 1 2 3.2 यह मार आ जाएगा इस क्याने से भी दिखाएता हूं आपको माइनस 6,000 क्या हो गई है 7123.2 माइनस 6,000 1123.2 ठीक है यह मेरा आ गया इच्छास को यहां लिख लेगे 1 1 2 3.2 या यूज करना है इसको सेकंड पार्ट में इसको आप करते हैं इसके सेकंड पार्ट में क्या है सेम दिया हुआ सेकंड पार्ट में सब कुछ सब कुछ ऐसे दिया हुआ आपको लेकिन बस सेकंड पार्ट में यह बोल दिया क्या बोल दिया सेकंड पार्ट में बोल दिया कंपाउंडड हाफ यर्ड़ी कंपाउंडड हाफ यर्ड़ी कि मैंने अब को पहले बिदाता कभी भी हाफ यह तो चीज़ करने है रेर आपको क्या करना है बारा परसेंट पर है नहीं तो इसको बारा बाए टू परसेंट पर हाफ यह कर देना आपको तू से डिवाइड कर देना है क्यों खुदी दिहान लगा लो यार बताया किती वार ब जब कॉंपाउंड एन्वरी करना होता है जब कॉंपाउंड हाफ यहलिए न को ठीक करेंगे बता हुद्ध मिक्स्ट फ्रेक्शन में दिया हूँ इसको ठीक करेंगे टू वंसना टू और त्री थिवाए टू Year्स व्योलकि यह हमने क्यों करा क्योंकि हमें इसको अगर end 2 years है, इसका मतलब है 2 बार, मतलब 2 बार interest कटेगा, अगर 3 years है तो 3 बार कटेगा, 5 years है तो 5 बार कटेगा, अब जब इसने बोल दिये half yearly है, तो हर 6 महिने बाद कटेगा, तो 2 साल में, हार चारवर कटेगा है एक दो थू चारवर कटेगा ना चलिए चलिए इसका सॉल्म करते हैं थ्री आफ यह रस हो गए तरह हैं आपारे चलिए हमाउन क्या होता है पी वन प्लस आर बाई हंड्रेड पावर N सो मेरा P कितना है 6000 इसमें भी 1 प्लस R मेरा यहां पर R गया है मेरा यहां पर R है यह कितना हो गया था मेरा 6% पर हाफ यर हो जाएगा 2, 6, 12 6 by 100 और यह कितना हो गया मेरा 3 बस ना चलिए हाफ यर लिए यहां पर लिखना नहीं होता 6106 अपाउन में 100 की पावर हो गई 3 तो 6000 multiply 106 multiply 106 multiply 106 अपाउन में कितना है 100 100 पहले चोड़ा कर लेते हैं 1, 2, 3 1, 2, 3 तो कितना हो गया 6 106 106 106 और निजे कितना है जी 110 यह हो गया ठीक है चलिए अभी रूगिए चलिए एक तरीका तो यह है कि आप पूरी उपर वाले को multiply कर लोग तो देखो अगर आप सब को multiply करते हो 6 multiply 106 6.096 यह आ जाएगा आपका समझ में आया यह आपका आ जाएगा एक तरीका तो यह है दूसरा तरीका क्या है कि आप सो डिवाइड करते हो for example मैं आपको करके दिखाता हूं ठीक है यह थी तो सिंपल तरीका आप ऐसे करोगे अच्छा टू थी आप आप बोलोगे अच्छा अच्छा इसके बाद तो डिवाइड होने नहीं वाला हूं चीक है तो आप क्या करोगे फिर आप करोगे 53 multiply 53 multiply 106 multiply 3 ऐसे करोगे फिर सो डिवाइड करोगे आप 125 से इसको मल्टिप्लाइब करने के बाद कितना था भई कहां चला गया बूलिया मैं फिर आंसर आएगा और ऐसे निकाल लो ठीक है तो देखिए अब हमें निकालना इसका CI ठीक है तो CI कितना हो जाएगा यह माइनस भी एक इतना है मेरा यह वाला 714.097146.096 माइनस 6000 ठीक है जी अच्छा माइनस कैसे करेंगे आपको पता ही है देखो 7146.096 तो 6000 है एक दो तीन पॉइंट जिरो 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 तो 690 पॉइंट कितना हो जाएगा यह हमारा जाएगा 1461 ऐसे आ जाएगा तो रुपीज 1146.096 यह आ गया आप देखिए CI अमर आ गया अब हम निकाल देंगे हमें कह निकालना था टो फस्ट में इतना कर रहा है तो इसलिक ने इतना कर रहा है तो फस्ट कि वाल जाएगां है फ्रेंट गया है ठीक है व्न निकालेंगे किटना यह में डिफेर्ट निकालना वाज़ असलीग तो दिफेर्ट इन इंट्रेस्ट कितना हो जी 1146.096-11469 23.2 यह हो गया चलिए 1146.096 यह कहा है 1123.200 कर दो है 6 9 ऐसा आ जाएगा केरी लेंगे तब 10 होगे 10 बशे 2 गए बचा 8 पॉइंट ठीक है यहां पर तब 5 पांच बशे 3 गए बचे है हमारे 2 यहां पर बचा हमारा कितना चार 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 रहेगा चार में से दो होगे बचे हमारे दो 22.896 आ गया कितना गये 22.896 ठीक है एक वोगे टूप्यूज 22.896 ठीक है तो अलमोस्ट इसको आप 23 मान लो अलमोस्ट कितना हो गया पीछे देखता हूं किया दे रखा अंसर इसने पीछे दे रखा है इसने कौन सा क्वेश्चन है यह हमारा क्वेश्चन है ग्यारवा क्वेश्चन है हमारा तो 1146.10 सेकंड का 1146 आया था 1146.1146 क्या गहरा यार यह हां सेकंड का मारा 1146 आया था ठीक है पॉइंट 10 कर दिया कोई मसला नहीं यह तना चलेगा तो चलेगा तो छेज़ार रुपे लेन अपर 22.9 ठीक है जी सही है सही है मसला सही है यह ज्यादा हो गया और यह आंसर आगे इसको आप पॉइंट के बाद आगर जो नंबर है आठ इसके बाद क्या यहां पर नौ तो अगर पांच यह पांच से बढ़ा होता है तो इसके अगला नंबर जो है एक बढ़ जाता है आठ है तो नौ हो जाएगा साथ है तो यह ऐसे ही रहेगा मगर यह आपके अगर मैंने 5 लगा दिया तो 22.001 हो जाएगा 22.050 22.1 हो जाएगा मतलब यह जो नंबर है पांच यह पांच से बढ़ा कहीं पर भी हो पॉइंट के बाद उससे पहले वाला नंबर जो है एक बढ़ जाता ठीक है तो हमारा अंसरा बिल्कुल ठीक है ठीक है सबसे पहले ऐसे वाले कुषिशन से आपको क्या करना let sum borrowed be rupees X मतलब p हमारा हो गया rupees X ठीक है और क्या दिया होए इसमें इसमें दिया होए आँ कितना है जी दु येर से ठीक है और rate मतलब R कितना है जी हमारा 12% पर रहनम है और क्या दिया हो में इसमें if the difference between the compound interest and the simple interest ता compound interest और simple interest का difference दिया हुआ है मतलब इसमें simple interest और compound interest की बाद चल रही है तो देखे simple interest ठीक है simple interest सबसे पहले simple interest निकाल लेते हैं कितना है 12% 12% of किसका होगा rupees x का क्योंकि interest तो इसी अब amount पर लगता है जितना amount आपने बोरोट किया मतलब principle amount पर लगता है आपका तो कितना होगया 12 by 100 x ऐसी होता है ना 12 by 100 multiply x तो मतलब यह हो जाएगा तो टू सिग्ज़ ट्वेल टू फाइव जीरोजा टू थीरीजा टू फाइव जीरोजा टू फाइव जीरोजा यह मारा हो गया है कि यह क्या होगे सर अमारा यह मारा होगे simple interest एक साल का कितने साल के निकालना दो साल का तो लिएगे SI simple interest for two years कितना हो जाएगा जी रूपीज कि 3 by 25 तो है एक्स पहले से इसको कितना होगे त्रीटू जो सिक्स सिक्स बाइट्वाइव एक्स को पीज यह होगे हमारा simple interest अब हमें निकालना है compound interest कि compound interest ठीक है अब हम इस पे आ गए उसके लिए पहले में अमाउंट निकालना पड़ेगा तो P 1 plus R by 100 की power N होती है P मेरा कितना है X है सो X लिखो 1 plus R मेरा कितना है 12 है तो 12 लिखो नीट लिखो 100 power कितनी है power है मेरी 2 तो solve करो कितना हो जाएगा यह तो X रहेगा यह हो जाएगा उपर 112 upon में सो पावर कितनी है दो यह होगी है ना अच्छा इसको अभी ऐसे ही छोड़ दो ज्यादा सॉल्व कर लें इसको बताओ चलिए बाद में सॉल्व करते हैं भी सॉल्व करने को फाइदा नहीं है अब सी आई निकाली है तो अब देखिए उसमें क्या वह रहा दा वेश्चन में अब देखिए मैं क्या करना है पहले मुझे एक तो मुझे यह यह तो यह दो आप देखिए मैं क्या करना है पहले मुझे एक तो मुझे यह चाहिए और मुझे एक यह चाहिए ठीक इसको मैं रब करता हुए ठीक पहले मैं दिख लूँ निकल जाए मेरा अब अब निकल देखिए 80Q according to question compound interest minus simple interest equals to 108 compound interest मेरा कितना है जी यह वाला यह वाला है ऐसा ही मतलब यह वाला यह मेरा कितना है 6 अपन में 25 एक्स और यहां मेरा कितना है 108 ठीक है चली इसको रब कर देता हूं नहीं चली को आप इसको हम सॉल्व करेंगी करते हैं इसको कैल्कुलेटर को लिखे सबसे लागो क्या करना है 112 को दूबर मल्टिप्लाइ कर लो 112 मल्टिप्लाइ 112 12544 हो गया मेरा यह एक्स अप एक्स लिखो कितना हो गया 12544 सौ को दूबर करोगे तो एक दो तीन चार इस सिंपल है अब ऐसी होगी अब यह स्क्वार हट गया क्योंकि यह अटाना था मसला था इसका बहुत अब माइनस कितना है अब माइनस कितना है और यहां पर आद यहां पर लगा दो 12544 अपन में एक दो तीन चार एक्स एसी होता है न एक्स मिल्टिप्लाइट्वाइट्यू इसगल तो टू एक्स वैरिवल बात में आता है एक्स हो गया माइनस यह एक्सपहीं मेरा माइनस 6 by 25 x अरे यार माइनस x माइनस 6 by 25 x इकोल स्टू 1 0 8 आप इसके नीचे बन नगा देंगे जिसके नीचे कुछ नीचे बन होता है अब LCM ले लेंगे इसका ठीक है चलो इसका LCM लो LCM कितना आएगा देखो यही आएगा विसे हमारा 1, 2, 3, 4 और यहारा कितना 25 तो 25 से कर लो इसका ठीक है 25 से कम 25 25 चौका 100 जीरो जीरो ऐसा आगया अब द्वारा 25 से कर लो हो जाएगा चार सुलाने 25 चौका 100 25 फूर जाओता है हमारा 100 25 एट जाओगा मेरा 200 25 ट्वेल जाओगा मेरा 300 अगर 25 16 जाओगा मेरा 400 देखो जी 25 लूर जाओगा 400 तो कितना आगया 16 आगया आपे ऐसे हो गया यह अब किसे करेंगे आप कर लो 16 से कोई ऑप्शन नहीं है अब 25 पच्चिस 625 लूर जाओगा 16 यह दो क्योंकि यह पूरा पाइब और 25 से दिवाइड है तो बड़ा नम्बर आजएंगा न FA Cup 10 और 12 हो यह से रहे होगा क्योंकि 10 तो से पूरा पूरा हो रहा तो जब यह में नभर में इस एक नंबर चैЛ Despite नबर की में निकालना है और यह इससे पूरा-व्ला करें हो रहाँत है तो वां 3060 माय इस से तो यहिसा कि पर उड़ेगा है इसका तो breast वह यह बढ़ना पड़ेगा एक दो तीन चार बार तो यहां पर लगा देता है थोड़े छोटा लगा देता है ऐसे ठीक है ठीक से लिखता हूं आप भी बोलोगे समझ नहीं आदा सब्सक्राइब यहां पर गया था माइनस 6x और यह ब्रैक्ट कितना था बन जीडो एक अब 25 बटे बल लुए किती बार पढ़ेगा निकिते बार पढ़ेगा देखते हैं अनौट सोला बार चार है ना जोई बार पढ़ेगा तब जा कितना आएगा यह समझ में आ गिया इसके बाद देखिए है यहां आप करता हूं कि इसी कितना हो जाएगा मेरा 1 2 5 4 4 x कितना हो जाएगा मेरा माइनस 1 2 3 4 x माइनस छे चोग 24 00 x नीचे मेरा कितना वहाई जो मेरा नीचे नस को यहां भी जो आप ठीक है इक अब देखो जी पहले माइनस माइनस वाले को सॉल पर लेते हैं पहले इसको ऐसे लिख दो 1 2 5 4 4 x इन दोने को सॉल पर लो माइनस माने से प्लस करो कितने हैं ठीक है प्लस 2400 24 तो हो गया हमारा कितना है यह मेरा हो गया माइनस 12400x माइनस क्यों आए क्यों क्यों अब देखिए 1, 2, 5, 4, 4, x ये ठीक है जी minus 1, 2, 4, 0, 0, x equals to 1, 0, 8 multiply 1, 2, 3, 4 ये था ना अब इसको solve करते हैं so 1, 2, 5, 4, 4 1, 2, 5, 4, 4 minus 1, 2, 4, double 0 तो यहां गया मेरा 1, 4, 4 1, 4, 4, x किसके बराबर हो गया 1, 0, 8, multiply 1, 2, 3, 4 अब x को यहां पिछोड़ दो 1, 1, 1, 4 4 को नहीं जलिया हो ठीक है अब solve करो 2, 7, 14 2, 2, 4, 2, 5, 10 और 2, 4, दुबारा 2, 3, 6, 2, 6, 12 2, 2, 4, और 1, carry 2, 7, 7 27 और 36 3 से जाएगा 3, 9, 27 3, 1, 3, 2, 3, 3, 9 और 3, 4, 12 और 4 से जाएगा 4 से 4, 2, 8 2, carry 4, 5, 10, 00 ठीक है? अब इसको multiply कर दो 25 और 3, 75, 00 तो रूपीज तो भाई हमारा आगिया X क्या आगिया हमारा X? X हमने क्या माना था? Sum borrowed Hence Sum borrowed Borrowed की spelling दिखा तो जल्दी से दिमाग काम नहीं कर रहा भी मेरा कौन सा था हमारा बार्व किशन है? Sum borrowed कितना हो गया जी रूपीज? 75, 00 ही मेरा आंसर हो गया